सोचो किसी दिन तुम जा रहे हो बैंक। आजकल तो कोई बैंक जाता नहीं है क्योंकि हर जगह बैंक के ऐप आ गए हैं, लेकिन बहुत गर्मी है, हमारे घर में एसी नहीं है तो हम एटीएम जाएंगे, बैंक जाएंगे। तो हम गए बैंक, एसबीआई गए, पंजाब नेशनल बैंक गए, जो भी बैंक है, तो आप गए बैंक और आपने अपना बैलेंस चेक किया और आपको देखा कि अरे मेरे बैलेंस में तो ज़ीरो है, ये एक टकला कहाँ से आ गया, ज़ीरो बैंक बैलेंस कैसे हो गया, कल तक तो लाखों रुपए थे लेकिन आज ज़ीरो है और आपकी हालत ख़राब। अब आप बोलेंगे कि भाई ये क्या हो गया है। आप जाएंगे मैनेजर के पास, वैसे भी कुछ बैंक, आप समझ रहे हैं ना मैं किसकी बात कर रहा हूँ, एक से दूसरे डेस्क पे दौड़ाते हैं, उधर जाओ इधर जाओ इधर जाओ, फिर बाद में पता चलेगा ओ हो आपका तो आधार ही चोरी हो गया है, आपके जो फिंगरप्रिंट्स हैं वो चोरी हो गए, शिट। अब आपकी सिट्टी पिट्टी गुम, आप सन्नाटे में आ गए कि ऐसे कैसे हो गया, ना मुझे कोई मैसेज आया ना कोई ओटीपी आया, मेरे पैसे गए तो गए कहाँ? बोले कि गए गए बेटा गए। ये हो रहा है और ये सबसे खतरनाक साइबर फ्रॉड है मेरे हिसाब से, क्योंकि ये काफ़ी लोगों के साथ हुआ है, कम है लेकिन हो रहा है। एक भी इंसान के साथ हुआ तो डेंजरस है, क्योंकि आपको नहीं पता कल कौन हो सकता है। पूरा वीडियो देखिएगा, लास्ट में मैं आपको बताऊंगा कि कैसे बच सकते हैं आप। साइबर, कोई भी साइबर फ्रॉड है, मैं हमेशा सबसे पहले मैं ही वीडियो लेके आता हूँ उस पर, ओके। तो ये चीज़ें, और इसको भैया जितना हो सके शेयर कर देना, ग्रुप में डाल देना, इधर उधर के व्हाट्सएप मैसेज नहीं, ये वीडियो ज़रूर डाल देना, बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। तो सिक्योर रहिए और सिक्योर अपने करियर को भी करिए, क्योंकि UPSC का प्रहार बैच हमने लॉन्च कर दिया है, लाइव क्लासेस चल रही हैं। आपको पता ही है ऋषि सर जो ऑलरेडी एसडीएम हैं, प्रशांत सर जो कि इस बार आईएएस होंगे 110%, पांचवा इंटरव्यू भाई उनका, और मुझे लगता है कि जो इंटरव्यू देता है वो आईएएस से कम नहीं होता है, ठीक है। बाकी मानसी मैम, प्रिंस सर, सब के सब, all are dedicated faculties will be teaching in this Prahar batch, और जो कि बहुत टाइम से पढ़ा भी रहे, तो लाइव क्लासेस चल रही हैं। और UPSC History की ऑप्शनल History की तो इस बार क्लास मैं ही लूंगा, और पीएसआईआर ऑप्शनल, ये दोनों लाइव एंड रिकॉर्डेड बैचेस जो हैं वो लॉन्च हो गए हैं। तो एक जून तक आपके पास टाइम है, अभी 25% ऑफ है। देखो मैं बहुत ही ध्यान से चलूंगा इस लेक्चर में, एक एक चीज़ समझते जाओ। Aadhaar-enabled Payment System, OTP आप शेयर ही नहीं करते हो, ओटीपी आता ही नहीं, ओटीपी आया ही नहीं, ये बड़ा डेंजरस है। अब बात यह है कि अगर cybercriminals आपके आधार को ले लेते हैं, क्योंकि आजकल देखिए आधार जिस दिन आया, 10 साल पहले मुझे याद है कि मैं आधार जो है वो अपना बनवाने गया था, आधार कार्ड, ठीक है, नहीं और पहले ही मैं, मैं ट्वेल्थ में था, मैंने अपना ट्वेल्थ 2010 में किया है, तो तब मैं अपना आधार बनवाने गया था। और उसके बाद मैंने देखा कि यार बहुत लंबी लाइन है, ये कौन सा नया आईडी कार्ड आ गया है, तो सब बोल रहे थे कि भैया बहुत बढ़िया है ये आधार। और बाद में जैम ट्रिनिटी हम सबको पता है, ठीक है, जनधन, जो बैंक अकाउंट खोलेगा या Aadhaar mobile banking, AePS, Aadhaar एक यूनिक आईडी है जिससे सब कुछ, आपकी पूरी पर्सनैलिटी उन्होंने ले ली, सरकार ने ले ली, ठीक है। आपके फिंगरप्रिंट्स ले लिए, आपका रेटिना स्कैन ले लिया, आपका साइन ले लिया, तो एवरीथिंग दे हैव गॉट। सरकार कहती है ये हाईली सिक्योर्ड है, जो कि है भी। आधार को अगर सरकार सिक्योर नहीं करेगी तो क्रांति हो जाएगी अगले दिन। तो सरकार पूरी तरीके से आधार को सिक्योर करके रखती है, हाईली सिक्योर्ड डेटा है, लेकिन फिर भी आधार कहीं ना कहीं लीक हो जा रहा है। हर किसी का नहीं, कुछ हमारी गलती है, ठीक है, कुछ थोड़ी बहुत इधर आप समझ रहे हो किसकी गलती है, थोड़ी बहुत तो गलती है, लेकिन हमारी भी गलती है। अब हमारी क्या गलती है मैं अभी आपको थोड़ी देर में बताऊंगा, ठीक है। तो cybercriminals तो ये सब देखते नहीं, उनको एक गलती, छोटी एक परसेंट भी गलती मिली ना, वो सारा डेटा उड़ा लेंगे। तो पुष्पेंद्र सिंह जो कि एक यूट्यूबर है, उन्होंने ये अपने ट्विटर पे डाला है कि जब मैंने अपनी दादी का अकाउंट चेक किया तो उस पीएनबी में जीरो अकाउंट है। तो मैंने दादी से पूछा कि आप क्या आपने कुछ पैसे वैसे निकाले? बोला कि मैंने, मैंने तो कितने दिनों से बैंक नहीं गई, मैंने तो पैसे देखे ही नहीं। अब ना यहां पे ओटीपी आया, ना कोई मैसेज आया, बस पैसे उड़ गए। तो अब एक इंसान के जीवन के पूरी कमाई जो उसने पूरा कमाया वो एक मिनट में गायब हो रहा है, ठीक है। जनवरी में इस तरीके का इवेंट और हमको देखने को मिला 2019, 20, 21, 22। देखिए ऐसे इंसिडेंट हुए हैं और होते रहेंगे। हम डिजिटल एज में हैं, डार्क इंटरनेट में सब बिक रहा है, तो ये सारे इंसिडेंट जो हैं वो होते रहेंगे। इट जस्ट दैट कि हम कितना ज़्यादा अवेयर हैं। हरियाणा में हुआ, यूपी में हुआ, राजस्थान में हुआ, और ऐसी कंप्लेंट जो है इस तरीके से आती रहती है कि जो हमारे बायोमेट्रिक्स हैं वो चोरी हो गए। अब बायोमेट्रिक्स यहां पे चोरी किए गए हैं डेफिनेटली। जो ये केस आया है, मैनेजर ने यह बताया कि शायद आपका आधार ने, आपके आधार का किसी ने मिसयूज किया है, यानी कि आपके बायोमेट्रिक्स का किसी ने मिसयूज किया और वहां से फिर जो है वो पैसे उड़ाए हैं। तो इसमें जो विक्टिम है पाथुड़ी ठाकुर, उन्होंने जैसे ही ये पता चला उन्होंने तुरंत अपने, अ, आधार को लॉक किया। ये एक बहुत बड़ा ऑप्शन है आपके पास। हैदराबाद में 2022 में भी ऐसे ही गैंग ऑफ cybercriminals पकड़े गए। अब ये क्या है, आंध्र प्रदेश रजिस्ट्रेशन और स्टैम्प्स डिपार्टमेंट ये डॉक्यूमेंट एक्सेस कर रहे थे यहां से, समझ रहे हो, स्टैम्प्स प्रॉपर्टी वॉपर्टी रजिस्ट्री करवाने जाते हो, स्टैम्प पेपर मिलता है ना, वहां पे भी आपको आईडी देनी पड़ती है, आधार आपको हर जगह देना पड़ता है, तो उसको, उसको एक्सेस करके चुरा रहे थे, फ्रॉड कर रहे थे और इन्होंने 14 लाख रुपए लगभग 150 कस्टमर्स के बैंक अकाउंट से उड़ा लिए। ये चीज है। ढाई हजार क्लोन्ड फिंगरप्रिंट्स हैं, वुड यू बिलीव इट, ढाई हजार क्लोन्ड फिंगरप्रिंट्स, खूब सारी पेन ड्राइव्स मिली हैं और बाकी गैजेट्स मिले हैं। पैसे गए तो गए, बहुत मुश्किल होता है रिकवर करना, ठीक है। अगर आप जल्दी एक्ट कर देंगे तो तो ठीक है, लेकिन दो तीन चार दिन हो गए तो गए, फिर नहीं मिलने वाले।
तो ये चीज है। तो ऐसे बहुत सारे इंसिडेंट 2019, 20, 21, 22 में भी रिपोर्ट किए गए। अब हम इस पे आते हैं, ठीक है। What is AePS and how does it remove the need for an ATP? OTP आपका इसमें आएगा ही नहीं। Aadhaar-enabled Payment System क्या है? It's a bank led model which allows online financial transaction. Aadhaar-enabled Payment System, आपके आधार से अनेबल किया हुआ पूरा का पूरा फाइनेंशियल ट्रांजैक्शन, यानी कि सिर्फ और सिर्फ आप आधार यूज करके कुछ भी खरीद सकते हो, बेच सकते हो, पैसे ट्रांसफर कर सकते हो। तो ये पीओएस पे हो सकता है, माइक्रो एटीएम्स पे हो सकता है, कहीं पे भी। और यहां पे आपको ओटीपी की भी जरूरत नहीं है। Bank name, Aadhaar number, fingerprints capture during Aadhaar enrolment, ये सारी चीजें जो है ना, ये हटा देती है कि इसमें आपको चाहिए ही नहीं कुछ, ठीक है। It also remove the need for the ATP. ये हिसाब किताब है। तो अब जो AePS है, इसमें सिर्फ और सिर्फ इनपुट रिक्वायर्ड होते हैं कुछ टाइप ऑफ ट्रांजैक्शन के लिए, जैसे कैश डिपॉजिट्स। कैश डिपॉजिट करने जाओगे तो सिर्फ आपका रेटिना स्कैन या हम यहाँ पे आपका बायोमेट्रिक, कैश विड्रॉल के लिए, बैलेंस इंक्वायरी के लिए, मिनी स्टेटमेंट के लिए, आधार फंड ट्रांसफर के लिए, ऑथेंटिफिकेशन के लिए, भीम आधार पे पे के लिए, तो कुछ ही इनपुट्स रिक्वायर होते हैं। इसमें आपको ओटीपी चाहिए भी नहीं एक तरीके से। अब आपको एक बात बताइए कि जब आप बैंक अकाउंट खुलवाने जाते हो, है ना, आधार नंबर सबसे ज्यादा जरूरी होता है, वहां पे आपका आधार ही जो है वो लगता है, ठीक है। तो आप उससे आपका सब कुछ, आप एक बार आपका बैंक अकाउंट खुल गया, आपने हर जगह आधार नंबर दिया हुआ है, तो आपकी सब्सिडी भी यहाँ पे आ रही है। देखिए आधार एक रेवोल्यूशनाइज आइडिया है। अब ये क्रांतिकारी आइडिया को तो, क्योंकि देखिए अब लंबी लंबी लाइनें खत्म हो गई, अब आप घर बैठे अपना सारा काम करवा सकते हो सिर्फ और सिर्फ एक आधार से। लेकिन ये डेंजरस भी है अगर आप बहुत ज्यादा सतर्क नहीं रहे तो, समझ रहे हो। अब इसमें सतर्कता बरतनी बहुत जरूरी है। सबसे पहले तो माई आधार ऐप को डाउनलोड कर लीजिए, फर्स्ट थिंग जो आपको करना है, ठीक है। अब सबसे बड़ी बात, क्या AePS ट्रांजैक्शन, क्योंकि Aadhaar-enabled Payment System, ये ट्रांजैक्शन डिफॉल्टेड है। अब एनपीसीआई और यूआईडीएआई ने क्लियरली नहीं बताया है कि ये क्या डिफॉल्ट है, क्या है। अब जाहिर सी बात है कि बैंक अकाउंट की बात है तो ट्रांसफर तो होगा ही होगा, यानी कि डेफिनेटली ये अनेबल्ड है ही है, है कि नहीं भाई। अगर मान लो कि आपकी जो सब्सिडी है इसकी गैस की, वो अगर आपके बैंक अकाउंट में आ रही है तो इसका मतलब AePS enabled है। लेकिन अभी तक इस पर कोई क्लियर आंसर है ही नहीं, क्योंकि अगर ऐसा ऑप्शन आता तो फटाक से हम अनेबल कर देते और फटाक से हम डिसेबल कर सकते थे। जैसे आपने अगर आप देखा हो, अगर, अगर आप अपने बैंक्स, एक तो बैंक्स के ऐप जरूर चलाया करो, ठीक है, तो तीन दिन में अपना स्टेटमेंट चेक करते रहा करो वैसे भी। तो अगर आपने देखा हो तो उसमें आता है ना कि क्या अनेबल करना है, क्या डिसेबल करना है, पर यहां पे यह है नहीं, क्योंकि आधार तो एक आईडी है और उस आईडी से आपका बैंक अकाउंट लिंक है और उस चीज से आपका सारी चीजें लिंक्ड है। आपने कहा आधार सब जगह, ये हिसाब किताब है। अब देखिए सरकारी काम के लिए आपने आधार दिया तो ठीक है, अनलेस जो cybercriminals हैं उसी सरकारी सर्वर को, जैसे अभी आपने देखा आंध्र प्रदेश में क्या हुआ, ये तो यूजर्स जो हैं, if, if it wish to receive any benefit or subsidy under the scheme notified under section 7 of the Aadhaar Act, have to mandatory submit their Aadhaar number to the banking services. Simple सी बात है कि जितनी भी स्कीम, जो भी स्कीम नोटिफाई सेक्शन 7 में आएँगी, ठीक है, आपको मैंडेटरीली अपना आधार नंबर तो देना ही पड़ेगा। मैंने क्या बताया, आप कहीं पे भी जाते हो तो आपको आधार नंबर तो देना ही पड़ता है भैया, है कि नहीं। According to UIDAI, Aadhaar is also the preferred method for the KYC for banking. KYC में हर एक चीज के लिए, केवाईसी के लिए आपको आधार की जरूरत होती है, सिम लेने के लिए आपको आधार की जरूरत होती है, ये चीज है। अब सबसे बड़ी बात है, मेन चीज तो मेन मुद्दा अब है कि आखिरकार ये लीक कैसे हुआ, ठीक है। आधार का डेटा ब्रीच 2018, 19, 22 में रिपोर्ट हुए हैं, किस 22 में भी रिपोर्ट हुए हैं। यूआईडीएआई ने बोला है कि भाई देखो, आधार डेटा, कोई आधार डेटा को ब्रीच नहीं किया गया। यूआईडीएआई ने इस पर क्लियर बोला कि ये नहीं दिया गया, ठीक है। जब मीडिया ने पूछा गया कि आप कहते हो इतना सुरक्षित हो तो आधार कहां से लीक हो रहा है, बोला कि देखो हमने नहीं, बायोमेट्रिक इंफॉर्मेशन पूरी तरीके से सेफ है और सिक्योर है। यूआईडीएआई का database is not the only location where data can be leak. बिल्कुल सही बात इन्होंने बोली है, बिल्कुल सही बात कि भाई डेटाबेस हमारा सिक्योर्ड है और यहां से आप लीक नहीं कर सकते, ठीक है। Aadhaar number are readily available in the form of photocopies. हम आधार बांटते रहते हैं, तो मैंने क्या बताया, हमारी भी गलती है, हम आधार बांटते, फोटोकॉपी में आधार दिया, दे दिया, नंबर नंबर सब उसमें चाहता है, पूरी इंफॉर्मेशन उसमें होती है, नंबर से बहुत कुछ हो सकता है, ठीक है ना। तो आधार हम दे रहे हैं, आप देखो आधार की फोटोकॉपी दो तो नंबर को शुरुआत के चार ठीक है, लेकिन बाकी को नंबर की उसमें कोई जरूरत नहीं होती है, याद रखना। या वो क्या, वो सेफ आधार फोटोकॉपी भी, या वो जो pdf है ना उसमें आपका नंबर ऑलरेडी ब्लर्ड किया हुआ होता है, तो आप वो भी आधार की वेबसाइट से निकाल सकते हो। तो ये बता रही हैं कि जो आधार नंबर्स हैं ये फोटोकॉपी के फॉर्म में, सॉफ्ट कॉपी के फॉर्म में क्रिमिनल्स जो हैं वो इस तरीके के सिस्टम को यूज करते हैं और इंफॉर्मेशन लीक हो जाती है। आपको खुद नहीं याद होगा आपने किस किस को आधार दिया। अगर मैं, इनफैक्ट मुझे खुद नहीं याद होगा मैंने किस किस को आधार दिया है। ये चीज है। स्कैमर्स जो हैं, यही सिलिकॉन होता है ना कि वो क्लोन करने के लिए वो अपना फिंगरप्रिंट थोड़ी लगाएंगे, आपका फिंगरप्रिंट वो ऐसे सिलिकॉन से लेते हैं, ठीक है। वो होता है एक, अ, जो ग्लव्स टाइप का होता है, ताकि बहुत ही इफेक्टिव जो है वो फिंगरप्रिंट्स आता है। आपने अक्सर मूवी में देखा होगा, ताकि ट्रांजैक्शंस को इनिशिएट किया जा सके। ये रक्षित टंडन का कहना है, ठीक है। अब सबसे बड़ी बात है कि आप क्या कर सकते हैं, how do you secure Aadhaar biometric information. देखिए इसमें सिर्फ यही दिक्कत है, बायोमेट्रिक की ही प्रॉब्लम है, ठीक है, उसी से ही हो सकता है पैसा, वरना और कोई तरीका नहीं है। तो 2016 में जो यूआईडीएआई ने, अ, ये, अ, आधार रेगुलेशंस ये लेके आए, इसमें बोला कि देखो जिनके पास आधार नंबर है, सबसे पहले तो अपना आधार नंबर डिटेल्स शेयर ना करें, आधार नंबर ना शेयर करें, ठीक है। लॉक्ड आधार दे दो। लॉक्ड आधार में क्या होता है कि आप वही है कि उसमें आपका नंबर जो है वो नहीं जाएगा। मैंने क्या बताया, सिर्फ आधार की जरूरत है, नंबर की जरूरत नहीं है। कुछ कुछ जगह पे आपको नंबर की जरूरत पड़ती है, लेकिन वो सरकारी संस्थान, कहीं अगर सरकार में तो वो ठीक है, लेकिन जैसा कि मैंने बताया कि हर जगह अगर आप आधार दे रहे हो तो उसको नंबर मत दो, समझ रहे हो। तो ये चीज है। और उसको लगातार अगर वैसे तो अगर pdf दे रहे हो, सॉफ्ट कॉपी दे रहे हो तो ऑलरेडी वो लॉक्ड आधार निकाल लो, लॉक्ड है कुछ उसको और एक चीज कहते हैं, मैं भूल गया हूं, लेकिन वो आप जब उसकी वेबसाइट पे जाओगे ना यूआईडीएआई का, तो आपको पता लग जाएगा। या माई आधार ऐप तो होना ही चाहिए आपके मोबाइल पे, ठीक है। ये कुछ ऐप जो है ना, ये अपने में डाउनलोड करके रखा करो, ताकि कुछ भी हो तो फटाक से अनेबल डिसेबल कर दो, या आपको पता लगता रहे क्या हो रहा है। तो ये चीज है। तो सबसे पहले अगर आप मान लीजिए कि सॉफ्ट कॉपी दे रहे हो तो, और अगर मान लीजिए आप हार्ड कॉपी दे रहे हो तो उसको ब्लैक कर दो, नंबर मत दिखाओ, नंबर को छुपा के रखो। फिर उसके बाद क्या है कि इन्होंने two factor authentication, I hope अगर आपने नहीं किया तो ये भी आप वेबसाइट पे जाके कर सकते हो, माई आधार पे चले जाना यूआईडीएआई पे, नहीं तो लॉगिन कर लेना, अपना आधार नंबर डाल के ओटीपी आएगा और वहां पे आपको सारे ऑप्शंस दिख जाएंगे। तो ये टू फैक्टर मैकेनिज्म भी बहुत ज्यादा जरूरी है, है ना। तो इसमें भी जो है वो, अ, आप अपने आधार को प्रोटेक्ट कर सकते हो। साथ ही साथ सबसे जरूरी है कि अपनी आधार इंफॉर्मेशन को लॉक करो और अपनी बायोमेट्रिक को भी आप लॉक कर सकते हो। आपको पता है आप अपनी बायोमेट्रिक इंफॉर्मेशन को भी अनेबल डिसेबल कर सकते हो। माई आधार पे जाना, वहां पे ऑप्शन आता है लॉक बायोमेट्रिक और, अ, मतलब अनेबल बायोमेट्रिक और, अ, डिसेबल बायोमेट्रिक। तो जब भी आपको जरूरत हो, जैसे मान लीजिए कि आप किसी प्रॉपर्टी की रजिस्ट्री करवाने जा रहे हो, तो वो आपका आधार लेते हैं, आपका फिंगरप्रिंट्स लेंगे, तो अभी आप ऐसे लॉक रखो, अनेबल रखो, अ, डिसेबल रखो उसको, ठीक है। लेकिन जहां पे भी आप सरकारी काम करवाने के लिए जाओ, जहां पे आपको फिंगरप्रिंट्स की जरूरत हो, तो आप उसको अनेबल कर दो और फिर उसको डिसेबल कर दो। सिंपल सा तरीका है, कोई दिक्कत नहीं। लेकिन बहुत सारे लोगों को ये मालूम नहीं है। So users are also advised to ensure that lock their Aadhaar information by visiting the UIDAI और यूजिंग द मोबाइल ऐप। इनका मोबाइल ऐप सबसे बढ़िया, माई आधार, ठीक है। This will ensure that the biometric information even if compromise can not be used to initiate financial transaction. Main तो यही है, फाइनेंशियल ट्रांजैक्शन सबसे जरूरी है। तो अगर मान लो कि आपका कि आधार इंफॉर्मेशन चली भी जाती है, without Aadhaar number, without fingerprint कुछ नहीं होगा। Aadhaar can be unlocked when the need for biometric authentication arises such as property registration या पासपोर्ट रिन्यूअल्स। तो सरकारी काम में जब भी आपको लगे कि हाँ भाई ऐसा है कि हमको आधार अभी अनलॉक करने की जरूरत है, तो आप करवा लेना, कोई दिक्कत नहीं। वो तो आपके पास फटाक से ऐप है, आप डिसेबल कर, एक दिन पहले आप अनेबल कर देना, ऐसे उसको डिसेबल करके ही रखो, उसकी कोई ज्यादा यूज तो होती नहीं है, ये चीज है। तो ये सारी चीजें आप कर सकते हो जो कि इंपॉर्टेंट रहेंगी।
अब यूआईडीएआई वेबसाइट पे जाओ, इसमें 16 डिजिट वीआईडी नंबर भी आपको मिलता है, ठीक है। यहाँ पे आपको एसएमएस के थ्रू ये 16 डिजिट का, 16 डिजिट का वीआईडी नंबर मिलता है। यूजर्स जो है वो अपने आधार को, अपनी बायोमेट्रिक इंफॉर्मेशन को लॉक कर सकते हैं माई आधार टैब पे। तो आधार पे जाना, माई आधार यूआईडीएआई वेबसाइट पे यहाँ पे आएगा और उसके बाद आपको वो ऑप्शन जो है वो मिल जाएगा। तो ये 16 डिजिट कोड जो जनरेट होता है जब आप आधार को लॉक करोगे और जब भी आप इसको अनलॉक करोगे तो आपको यही 16 डिजिट का कोड जो है वो डालना पड़ेगा, ठीक है। And users can also lock unlock their Aadhaar information my Aadhaar app. तो ये चीज आप करो, आपकी इंफॉर्मेशन, ये खाली एक स्टेप है, एक सेकंड का काम है, आलसी मत बनना, इतना कर लो बस, दैट्स इट, ठीक है। और देख भी लो, हो सकता है आपका आधार वैसे भी सिस्टम जो है, मतलब जो आपका आधार है वो वैसे भी अनलॉक्ड हो, ठीक है। If users have not already locked their Aadhaar biometric information, they should do so immediately in case of any suspicious activity in their bank account. तो अगर आपने अभी तक लॉक नहीं किया है तो आप अभी तुरंत ही इसको लॉक कर लीजिए। Users are also advised to inform their banks and the concerned authorities as soon as possible. तो अब मान लो अगर आपके साथ कुछ भी गड़बड़ हुई है तो सबसे पहले तो आपको तुरंत, देखिए एक दिन के अंदर अंदर आपका पैसा वापस आ सकता है, है ना। मेरे पास ऐसे बहुत सारे मैसेजेस आते हैं, तो वो डिपेंड करता है आपने कितनी जल्दी इंफॉर्म किया। ऐसे केसेस देखे गए हैं, बैंक तुरंत एक्ट करता है, ठीक है। तो यहां पे अगर कोई सस्पिशियस एक्टिविटी हो रही है, ठीक है, या कुछ भी मान लीजिए फ्रॉड हुआ, तो फटाक से आप यहां पे अथॉरिटी को जो है वो आप इन्फॉर्म करिए। Timely reporting can ensure that any money transfer using fraud means is return to the victim, जैसा कि हमने बताया। I, RBI in a circular has stated that a customer entitlement to zero liabilities arises where the unauthority, uh, unauthorized transaction occurs and the customers notified the bank within the 3 working days of receiving a communication from the bank regarding such unauthorized transaction. तो within the 3 working days में चीजें हो सकती हैं, कोई दिक्कत नहीं है। While banks and other financial services providers are instructed to uh, inform the customers of transaction through the SMS and emails, lack of network access to email ID may stop them from doing so. As such, users are advised to regularly check their bank accounts and inform their banking institution. तो इसमें यही हुआ है जो मैंने आपको सबसे पहले बताया था कि यहां पे यूजर्स कम से कम एक दो दिन में अपना बैंक अकाउंट चेक करते रहो, स्टेटमेंट चेक करते रहो, उस बैंक की ऐप आती है, ठीक है। तो उससे अगर मान लो कुछ भी डिडक्शन हुआ है तो फटाक से आप बैंक को बोल सकते हो और आरबीआई की सर्कुलर के हिसाब से आपको पैसा वापस मिल सकता है, क्योंकि वो किसी ना किसी के बैंक अकाउंट में ही गया होगा। तो ये आपको करना है, इतना आप करिए, जरूरी है, सतर्क रहिए भैया। बहुत ही आजकल भयानक ऑनलाइन फ्रॉड चल रहे हैं, लेकिन अगर हमने कुछ चीजें की तो हम सेफ रहेंगे। प्रहार बैच को आप जरूर ज्वाइन करें, आपको बहुत ज्यादा फायदा मिलेगा। Thank you so much.